हेलो स्टूडेंट्स, आज की आपकी वर्कशीट है वर्कशीट नंबर 16। ये आपकी ट्यूसडे की 11 अगस्त की वर्कशीट है। तो पहली वर्कशीट देख लेते हैं। पहली वर्कशीट है आपकी सोशल साइंस इकोनॉमिक्स यानी सामाजिक विज्ञान अर्थशास्त्र की वर्कशीट। ये मंगलवार 11 अगस्त की वर्कशीट है। तो ये जो वर्कशीट है हम इंग्लिश और हिंदी दोनों में करने वाले हैं, तो इसे जल्दी से देख लेते हैं। ये टॉपिक है आपका इकोनॉमिक्स का डेवलपमेंट यानी कि विकास, ये उस पर बेस्ड वर्कशीट है। आपको एक पैराग्राफ दिया गया है, एक अनुच्छेद दिया गया है जिसे पढ़कर आपको उत्तर देने हैं। जिस तो चलिए अब जल्दी से ये पढ़ लेते हैं paragraph. Different persons can have different developmental goals. अलग-अलग लोगों के लिए विकास के लक्ष्य भिन्न हो सकते हैं। तो किसी के लिए विकास कुछ हो सकता है और किसी और के लिए विकास का लक्ष्य कुछ और हो सकता है। What may be development for one may not be development for the other. एक के लिए जो विकास है हो सकता है कि दूसरे के लिए वो विकास ना हो। तो विकास का मतलब आपके लिए कुछ और हो सकता है, मेरे लिए कुछ और हो सकता है, किसी तीसरे के लिए कुछ और हो सकता है। It may even be destructive for the other. यहाँ तक कि ये भी हो सकता है हमारे एक दूसरे के विकास के जो लक्ष्य हैं वो इतने भिन्न भी हो सकते हैं, वो इतने डिफरेंट भी हो सकते हैं कि वो एक दूसरे के लिए विनाशकारी भी हो सकते हैं, डिस्ट्रक्टिव भी हो सकते हैं। What people desire are regular work, better wages and decent price for their crops or other products that they produce. तो लोगों के विकास के लक्ष्य में लोगों के नियमित काम, अच्छी नौकरी, उपज या उत्पाद की अच्छी कीमत यानी ज्यादा आय ही चाहते हैं। तो लोग एक्चुअली में क्या चाहते हैं? Ultimately what people want is more income. तो वो जो भी वो रेगुलर वर्क है, जो भी नियमित तरीके से वो काम करते रहे, ऐसा ना हो कि आज काम है और कल काम नहीं है। बेटर वेजेस यानी कि अच्छी नौकरी हो जिससे कि आपको अच्छी इनकम मिल सके, अच्छी आय मिल सके। Decent price for their crops और अदर प्रोडक्ट्स that they produce. तो वो जो भी अलग-अलग, अ, अ, अलग-अलग चीजें बना रहे हैं, कुछ उपज बन ला रहे हैं या फिर किसी चीज का उत्पाद कर रहे हैं, तो उसकी एक अच्छी कीमत उन्हें मिल जाए। तो अगर उन्होंने कुछ बनाया है, जैसे अगर किसी की शूज की फैक्ट्री है, अगर जूतों की किसी की फैक्ट्री है, तो उसमें उसने जो जूते बनाए हैं तो वो सस्ते में ना बिके बल्कि अच्छी कीमत पर वो बिक जाएं। So that's all people ultimately want. So in other words they want more income. तो इसी को अगर दूसरी भाषा में कहें तो लोगों को अच्छी आय चाहिए। Besides seeking more income, one way or the other, people also seek things like equal treatment, freedom, security and respect of others.
तो ऐसा नहीं है कि लोगों को सिर्फ और सिर्फ अच्छी आय चाहिए या अच्छी इनकम चाहिए या सिर्फ पैसा चाहिए, बल्कि लोग और चीज़ें भी ढूंढते हैं। So as human beings, human होने के नाते हम और भी चीज़ें ढूंढते हैं जिससे कि हम अपना विकास का मतलब बनाते हैं, जैसे कि इक्वल ट्रीटमेंट, बराबरी का व्यवहार, फ्रीडम यानी आज़ादी, सिक्योरिटी सुरक्षा, एंड रिस्पेक्ट ऑफ अदर, दूसरों से आदर मिलने की इच्छा भी हम रखते हैं। तो ऐसा नहीं है कि मैं चाहूँ कि अच्छा मुझे लाखों मिल रहे हैं लेकिन कोई मेरी इज्जत नहीं करता है, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है कि ठीक है मुझे आ, महीने भर बहुत अच्छी इनकम मिल रही है, अच्छा पैसा आ रहा है, लेकिन कोई मुझसे बराबरी का व्यवहार नहीं कर रहा है, कोई मुझे नीचा दिखा रहा है, या फिर मैं अपने ही घर में कैद हूँ, मुझे आज़ादी नहीं है, मुझे बोलने की आज़ादी नहीं है, या मुझे सिक्योरिटी नहीं है, मुझे ये सुरक्षा नहीं है कि अगर मैं घर वापस आ रही हूँ तो मुझे घर पे सब मिलेंगे या नहीं, या मुझे चार दीवारी और एक छत मिलेगी या नहीं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ पैसों से ही काम चलता है। विकास का मतलब, डेवलपमेंट का मतलब ये भी है कि लोग ये और जो चीजें हैं जैसे इक्वल ट्रीटमेंट, फ्रीडम, सिक्योरिटी, आज़ादी, सुरक्षा, ये सब भी लोग ढूंढते हैं। They resent discrimination. All these are important goals. For development people look at a mix of goals. तो अपने आसपास बेहतर सुविधाएं, स्वच्छ पर्यावरण भी महत्वपूर्ण होता है। तो आपके आसपास क्या फैसिलिटीज है, आपके आसपास कैसा एनवायरनमेंट है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए विकास में मिले जुले लक्ष्य शामिल होते हैं जो हर किसी के लिए अलग-अलग ही हो सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि सबके एक जैसे ही विकास के लक्ष्य होंगे, सबके एक जैसे ही डेवलपमेंटल गोल्स होंगे, सबके लिए अपने अपनी ज़रूरतें होती हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल हो सकता है कि मुझे ऐसी जगह पे रहना पसंद हो जहाँ सिर्फ और सिर्फ हरियाली हो और ज़्यादा ट्रैफिक का शोर शराबा ना हो, और इसीलिए हो सकता है कि मैं ऐसी जॉब करूँ या ऐसी ऑक्यूपेशन में जाऊं जहां पर मुझे भले ही कम पैसे मिलते हो लेकिन रहने के लिए ऐसी जगह मिले जहां पर आसपास सब कुछ साफ सुथरा रहता हो। लेकिन हो सकता है किसी और के लिए ये मैटर नहीं कर सकता करता हो। हो सकता है किसी के लिए कंपनी में एक बहुत बड़ी जॉब ज़्यादा मैटर करे एज कंपेयर टू आसपास का एनवायरनमेंट। तो हो सकता है वो एक पचासवें मंजिले मकान में रहना ज़्यादा पसंद करता हो जहाँ पे दुनिया भर का शोर भी है और बहुत ज़्यादा दिक्कतें भी हैं, लेकिन फिर भी उसके लिए उसको पैसा मिल रहा है, हो सकता है वही उसके लिए विकास का लक्ष्य हो, वही उसके लिए डेवलपमेंटल गोल हो। तो इसी पर बेस्ड आपके क्वेश्चंस हैं। अब जल्दी से क्वेश्चंस भी देख लेते हैं आपके। तो पहला क्वेश्चन है आपका, what are your goals of development, is it similar to other members of your family? तो आपके जीवन में, अपने जीवन में विकास के लिए आपके क्या लक्ष्य हैं और क्या ये आपके परिवार के अन्य सदस्यों जैसा ही है?
तो आपको यहाँ पर सोचना है कि आपके जीवन के क्या लक्ष्य हैं। हम यहाँ आपको एक सैंपल आंसर अभी दिखा देते हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो बिल्कुल आप अपना आंसर लिखिए। आप सोचिए कि आपके क्या विकास के लक्ष्य हैं जीवन में। साथ ही साथ आपको ये भी सोचना है कि ये जो आपके विकास के लक्ष्य हैं, ये जो आपके डेवलपमेंटल गोल्स हैं, ये आपके जो अन्य सदस्य हैं परिवार में, जो अदर मेंबर्स ऑफ फैमिली हैं आपके, उनसे सिमिलर हैं कि नहीं, उन जैसे हैं कि नहीं। तो अगर वो उन जैसे ही हैं तो आप वो भी लिख सकते हैं, और उन जैसे नहीं हैं तो वो कैसे अलग हैं आप वो भी लिखिए। तो चलिए जल्दी से मैं आपको ये आंसर भी दिखा देती हूँ। तो हमने इस सैम्पल आंसर में लिखा है कि हमारा गोल ऑफ डेवलपमेंट है to be self sufficient human being. हम आत्मनिर्भर बनना चाहते हैं और हम इतना पैसा कमाना चाहते हैं कि हम अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रख सके। लेकिन साथ ही साथ हमारे लिए ये भी ज़रूरी है कि हमें रिस्पेक्ट मिले, हमें बराबरी का व्यवहार मिले, इक्वालिटी मिले और रिकग्निशन मिले, हमें पहचान भी बने हमारी। और हमारे जो गोल्स हैं वो हमारी फैमिली से थोड़े डिफरेंट है। तो हमारी फैमिली जब थी, जब आ, वो अपना करियर बना रहे थे या जब वो बड़े हो रहे थे, तब उनके पास उतना धन नहीं था, उनके पास लिमिटेड फंड्स थे, तो इसलिए उनका अल्टीमेट गोल था कि वो इतना कमा लें कि वो सर्वाइव कर पाएँ। लेकिन हम आज हमारी जहाँ पर आर्थिक स्थिति थोड़ी बेटर है, तो हमारा ये गोल तो है कि हम पैसा कमाएं, लेकिन साथ ही साथ हम ये भी चाहते हैं कि समाज में दूसरों की भी हम मदद कर पाएँ। तो चलिए अब जल्दी से दूसरे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न यहाँ है, what may be development for one may not be development for the other, explain this statement with suitable example. तो जो एक के लिए विकास है, जरूरी नहीं कि वो दूसरे के लिए भी विकास होता है। आपको उदाहरण देकर ये समझाना है। तो आइए जल्दी से इसका आंसर भी देख लेते हैं। घबराइए नहीं, यहाँ पर हम इंग्लिश के साथ साथ हिंदी में भी ये आंसर अभी सैम्पल आंसर आपको दिखाएंगे। तो different people and different communities have different meanings for development. एक के लिए जो डेवलपमेंट है वो ज़रूरी नहीं कि दूसरे के लिए भी डेवलपमेंट है। फॉर एग्जाम्पल, हो सकता है एक इंसान है जो कभी भी स्कूल नहीं गया है, तो उसके लिए अपने बच्चों के लिए एक अच्छी शिक्षा प्राप्त कराना ही विकास हो सकता है। हो सकता है उसके लिए उसके बच्चे स्कूल चले जाएं, वही विकास है, वही डेवलपमेंट है। वहीं एक फैमिली हो सकती है जिसमें स्कूल जाना बहुत कॉमन है, क्योंकि उसकी फैमिली में सभी स्कूल गए हैं तो इसलिए उसके लिए भी स्कूल जाना कॉमन है, लेकिन उसकी फैमिली में कोई आज तक कंट्री से बाहर नहीं गया है, तो हो सकता है उस पर्सन के लिए देश के बाहर जाकर काम करना ही विकास हो। वहीं अगर एक और एग्जाम्पल लें कि जैसे कि यहाँ पर पैराग्राफ में बताया गया था कि हो सकता है एक के लिए विकास का मतलब है कि वो दूसरे के लिए विनाशकारी भी हो सकता है।
तो उदाहरण के तौर पर अगर एक देश में, एक कंट्री में, फॉर एग्जाम्पल अ कंट्री में consider colonising other countries as development, हो सकता है कि एक देश के लिए विकास का अर्थ हो कि दूसरे देशों का उपनिवेश करना, मतलब कि दूसरे देशों में अपनी कॉलोनीज बनाना। आप हिस्ट्री में ये जरूर पढ़ चुके होंगे कि पुराने जमाने में ब्रिटिशर्स ने दूसरे कंट्रीज में इंपीरियलिज्म और कॉलोनियलिज्म फैलाया था, जिसकी वजह से बहुत सारी कंट्रीज इंक्लूडिंग इंडिया, भारत के साथ साथ और भी कई कंट्रीज थी जैसे अफ्रीका भी थी, वहाँ पर वहाँ पर कॉलोनीज बनाई गई थी और उन्हें कॉलोनाइज किया गया था। तो हो सकता है कि एक कंट्री के लिए ये डेवलपमेंट हो, लेकिन however history has shown us, वहीं इतिहास ने हमें दिखाया है कि उन देशों के लिए ये विनाश विनाशकारी है जो उपनिवेश बनाए गए हैं। तो वो कंट्रीज जैसे कि भारत, जैसे इंडिया या साउथ अफ्रीकन कंट्रीज जो कॉलोनीज बनी, उनके लिए ये डेवलपमेंट की डेफिनेशन जो है वो एक्चुअली में विनाशकारी हो सकती है, डिस्ट्रक्टिव हो सकती है। आपका क्वेश्चन थ्री कहता है what else are important for us in our lives except money and income. पैसे या आमदनी के अलावा क्या-क्या हमारे जीवन में महत्वपूर्ण होता है? तो हमारे हिसाब से money and income give us means of survival, ये ज़रूर इंपॉर्टेंट है। धन और आय हमें जीवन रह, जीवित रहने का साधन देते हैं। Yet these are not enough to live a good life, फिर भी ये एक अच्छा जीवन जीने के लिए पर्याप्त नहीं है। For us a sense of security, freedom, safety, care, respect, equal treatment, self reliance etcetera are also important. तो हमारे लिए सुरक्षा, स्वतंत्रता, देखभाल, दूसरों से हमारी देखभाल होना, सम्मान मिलना, समान बर्ताव होना, आत्मनिर्भरता आदि की भावना भी महत्वपूर्ण है। अब चलते हैं जल्दी से आपके प्रश्न चार पर। तो क्वेश्चन फोर आपका यहाँ कहता है change is inevitable in the process of development, explain. विकास में बदलाव शामिल होता है जो हमेशा बेहतरी की ओर इशारा करता है। कैसे? तो अगर हाँ आप विकास करना चाहते हैं तो वो पॉसिबल ही नहीं है अगर आप चेंज ना लाएं, अगर कोई बदलाव ना लाएं तो आपकी बेहतरी, आपका विकास हो ही नहीं सकता है। ये आपको एक्सप्लेन करना है। तो चलिए जल्दी से आपका सैंपल आंसर देख लेते हैं। तो आपके सैंपल आंसर में हमने लिखा है one can only engage with the process of development if they are ready for change. यदि कोई परिवर्तन के लिए तैयार हैं तभी वे विकास की प्रक्रिया में संलग्न हो सकते हैं। Change is inevitable in the process of development because if everyone and everything stays the same, no development can take place. तो विकास की प्रक्रिया में परिवर्तन अपरिहार्य है क्योंकि अगर हर व्यक्ति और सब कुछ समान रहता है तो विकास हो ही नहीं सकता है। तो अगर कुछ चेंज ही नहीं होता है, अगर सब कुछ सेम ही रहता है, हर पर, व्यक्ति भी सेम रहता है, every person remains the same, सब कुछ हमारे आसपास सेम रहता है, तो उसमें विकास हो ही नहीं सकता है। तो इसलिए परिवर्तन होना लाजमी है, ये एक अपरिहार्य है, मतलब ये इनएविटेबल है, इसके बिना काम चल ही नहीं सकता है, इसके बिना डेवलपमेंट हो ही नहीं सकता है। It is only through change and continuous evolution that one can truly grow and develop into something else. तो केवल परिवर्तन और निरंतर उन्नति के माध्यम से ही वास्तव में वृद्धि और विकास हो सकता है। तो उम्मीद करते हैं ये वर्कशीट आपको अच्छे से समझ आ गई हो। अगर कोई भी आपको डाउट है तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में पूछिए। अब आगे चलते हैं आपकी इंग्लिश की वर्कशीट पर। तो अब देख लेते हैं आपकी इंग्लिश की वर्कशीट आज क्या कह रही है। आपकी इंग्लिश की वर्कशीट है वर्कशीट नंबर 16, डेट है 11th ऑफ अगस्त, ट्यूसडे की ये वर्कशीट है। तो ये वर्कशीट जो है वो आपकी लास्ट वर्कशीट थी फायर एंड आइस पर, एक पोएम थी fire and ice, Robert Frost की पोएम, वो उसी की कंटिन्यूएशन है ये वर्कशीट। तो अगर आप समझना चाहते हैं कि उस पोएम में क्या है तो आप हमारी पिछली वीडियो देखिए इस पर जो बेस्ड है, और आपको आसानी से समझ आ जाएगा कि उस पोएम में पोएट रॉबर्ट फ्रॉस्ट क्या कहना चाह रहे हैं। तो आगे देखते हैं आज इस वर्कशीट में क्या बताया गया है आपको। On 6th August 1945, an estimated one lakh forty-six thousand people were killed in the Hiroshima bomb blast. Approximately 39,000 people were affected and 80,000 people died in the second atomic blast in Nagasaki, Japan on 9th August 1945. It wiped out almost 90% of Japan's population. Since then, this day is observed as Hiroshima Day all over the world. Wars cause a lot of destruction and may even cause the world to end if we do not stop destructive activities. A similar idea is reflect, reflected in the poem Fire and Ice by Robert Frost. It shows a deep concern. तो 6 अगस्त 1945 को जापान में एक सिटी है हिरोशिमा, वहां पर एक बहुत बड़ा बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था। उस बॉम्ब ब्लास्ट में ऑलमोस्ट 1,46,000 लोग जो थे वो मारे गए थे। वहीं पर नागासाकी में, नागासाकी भी जापान में एक और सिटी है, 9 अगस्त 1945 को एक और बॉम्ब ब्लास्ट किया गया था। तो अमेरिका ने ये बॉम्ब ब्लास्ट किया था जिसकी वजह से बहुत लंबी वॉर चली थी। तो ये जो बॉम्ब ब्लास्ट हुए थे, फिर 9 अगस्त को नागासाकी में जो बॉम्ब ब्लास्ट हुआ उस वजह से 39,000 लोग जो हैं वो अफेक्ट हुए थे और 80,000 लोग मारे गए थे। तो इन दोनों बॉम्ब ब्लास्ट की वजह से जापान की ऑलमोस्ट 90% पॉपुलेशन खत्म हो गई थी।
और उस दिन से, सिंस देन, ये जो दिन है 6 अगस्त 1945, इसे हिरोशिमा डे के नाम से जाना जाता है। और ये दिन जो है एक रिमेम्बरेंस है, एक तरह से ये हमें याद दिलाता है कि कैसे वॉर्स जो हैं, आपस के ये जो युद्ध हैं, ये इतनी डिस्ट्रक्शन लेकर आते हैं कि हर, हर तरह, हर तरफ विनाश लेकर आते हैं कि हो सकता है कि कोई एक दिन आए कि इन वॉर्स की वजह से हमारी पूरी दुनिया ही खत्म हो जाए। तो अगर हम ये जो हमारी डिस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज हैं, ये जो हमारी वॉर जैसी एक्टिविटीज हैं, एक दूसरे से ये जो हेट्रेड है, एक दूसरे से जो नफरत है, जो ये लड़ाई हम करते रहते हैं, अगर इसको हमने, इस पर हमने लगाम नहीं लगाई, इसको हमने नहीं रोका, तो हर हमारी जो पूरी दुनिया है एक दिन ये पूरी खत्म हो जाएगी। तो जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट की पोएम है फायर एंड आइस, इसमें भी एक सिमिलर आइडिया आपको बताया गया है और रॉबर्ट फ्रॉस्ट ये डीप कंसर्न शो करता है। वो बहुत ही चिंतित है इस बात से कि अगर हम इंसानों ने अपने इन इमोशंस पर कंट्रोल नहीं किया, आपस में ये जो नफरत की भावना है इसको कंट्रोल नहीं किया, तो एक दिन आएगा, आएगा कि हमारी पूरी दुनिया ही खत्म हो जाएगी। तो आप आगे आपको बताया गया है, while you read the poem given below, notice how the poet uses words like end, fire, perish and hate. All these words suggest destruction and end. तो इस पोएट जो है रॉबर्ट फ्रॉस्ट, इसने ये जो वर्ड्स हैं एंड, फायर, पेरिश, हेट, तो इतने नेगेटिव वर्ड्स उसने यूज किए हैं ये दिखाने के लिए कि कैसे अंत में सब कुछ खत्म हो जाएगा, डिस्ट्रक्शन और एंड आ जाएगा। तो इसको दर्शाने के लिए ये वर्ड्स, ये शब्द यूज किए गए हैं। Also note how the poet uses some words repeatedly. For example, some say. तो जब आप पोएम पढ़ें, ये कविता पढ़ें, तो आप ये भी ध्यान दें कि कैसे कुछ वर्ड्स जो है रॉबर्ट फ्रॉस्ट बार-बार यूज कर रहा है, जैसे सम से कुछ कहते हैं, तो सम से ये बार-बार जब रिपीटिशन ऑफ वर्ड वो यूज करता है तो इस पोएम में एक रिदमिसिटी आती है, एक रिदम आती है, एक म्यूजिकलिटी आती है, एक संगीत सा आपको महसूस होता है। To give a musical effect the poet uses rhyming words. तो साथ ही साथ जो पोएट रॉबर्ट फ्रॉस्ट है यहाँ पर, वो राइमिंग वर्ड्स यूज करता है, मतलब कि ऐसे वर्ड्स यूज करता है, ऐसे शब्द यूज करता है जो आपस में सिमिलर साउंड करें, एक जैसी सी उनकी ध्वनि हो। तो जैसे कि डिजायर, फायर, तो ये ऐसे शब्दों का अगर वो यूज करता है तो एक म्यूजिकल इफेक्ट आता है, एक संगीत का भाव आता है। Few sounds have also been repeated, example favour fire. तो यहाँ पर साथ ही साथ रॉबर्ट फ्रॉस्ट एक और, अ, फिगर ऑफ स्पीच यूज करता है, एक और अलंकार यूज करता है। Hindi में आपने किए होंगे अलंकार, वो यूज करता है यहाँ पर एलिट्रेशन। तो ये फिगर ऑफ स्पीच में क्या होता है कि एक साउंड जो है वो रिपीट होती है, सेम साउंड रिपीट होती है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर फेवर फायर, तो आप देखेंगे फ जो साउंड है वो रिपीट हो रही है। तो जब ऐसी एलिट्रेशन ये फिगर ऑफ स्पीच यूज की जाती है किसी पोएम में, तो वो जो पोएम है वो बहुत ही म्यूजिकल हो जाती है, बहुत ही रिदमिक हो जाती है, एक संगीत का भाव उसमें आता है। तो अब ये देखने के बाद चलिए वो जल्दी से पोएम देख लेते हैं। और जब आप पोएम देखेंगे तो आपको यहाँ पर ये भी दिखेगा कि कैसे म्यूजिकल इफेक्ट आ रहा है, क्या-क्या वर्ड्स रिपीट हो रहे हैं। साथ ही साथ मैं आपको अच्छे से पोएम समझाऊंगी ताकि जो आपके फॉलो अप क्वेश्चंस हैं उन्हें आंसर करने में आपको बहुत कोई भी दिक्कत ना हो और आप इजीली आंसर कर पाएं। तो चलिए जल्दी से ये देख लेते हैं poem Fire and Ice by Robert Frost. Some say the world will end in fire. अब इस पे ध्यान दीजिए, सम से, तो जैसा कि पहले कहा गया ये वर्ड बार-बार यहाँ रिपीट हो रहा है, सम से, सम से, और कौन सी साउंड रिपीट हो रही है, स, तो यहाँ पर ये एलिट्रेशन है, सम से, स स। तो आगे बढ़ते हैं। Some say the world will end in fire, some say in ice. तो कोई कहता है कि ये दुनिया फायर में, आग में जल के खत्म हो जाएगी, कोई कहता है ये दुनिया जो है जम कर, बर्फ की तरह जम कर खत्म हो जाएगी। From what I have tasted of desire, I hold with those who favour fire. तो अगेन यहाँ पर फेवर फायर पे ध्यान दीजिए, ये भी एलिट्रेशन है क्योंकि फ साउंड यहाँ पर रिपीट हो रही है। साथ ही साथ एक और चीज पे ध्यान दीजिए, तो इस, अ, इस वाली वीडियो में मैं ज़्यादा ये पोएम एक्सप्लेन नहीं करूंगी क्योंकि पिछली वीडियो में हम ऑलरेडी इसे डिटेल में एक्सप्लेन कर चुके हैं। तो इस वीडियो में मैं थोड़ा ध्यान दूंगी इसकी वोकेबलरी पर और कैसे कैसे उसने रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने यहाँ पर फिगर्स ऑफ स्पीच यूज की है, मैं ज़रा उस पर ध्यान दूंगी। So from what I have tasted of desire, I hold with those who favour fire. तो देखिए ये जो दो वर्ड्स हैं ये कैसे सिमिलर साउंड के पे एंड हो रहे हैं, डिजायर फायर। तो जो एंडिंग साउंड है, जहां पर जो, जो ध्वनियां इसमें खत्म हो रही हैं वो सेम साउंड करती है, वो सिमिलर है, जैसे डिजायर फायर, आयर आयर यहाँ पर है। सिमिलरली अगर आप ये शब्द देखें तो मैं आपको दोबारा दिखाती हूँ, जैसे ट्वाइस आइस, तो ये जो शब्द है ये भी सिमिलर साउंड कर रहे हैं एंड में, तो इन्हें राइमिंग वर्ड्स कहते हैं, ये राइम कर रहे हैं। तो डिजायर फायर राइम कर रहा है, ट्वाइस आइस राइम कर रहा है, और साथ ही साथ एक और पेयर है हेट ग्रेट, ये भी राइम कर रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर आइस suffice. देखिए ये भी राइम कर रहा है क्योंकि एंड की जो साउंड्स है वो बिल्कुल सिमिलर हैं। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगे क्वेश्चन पूछा गया है आप पर। आगे चलते हैं। From what I have tasted of desire I hold with those who favour fire. तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट के हिसाब से जब अगर वो अपनी जिंदगी की तरफ देखे तो उसने उसके हिसाब से डिजायर, किसी को पाने की इच्छा रखना और उससे ऑब्सेस्ड हो जाना इतना पावरफुल है कि उसकी आग में, ऑब्सेशन की आग में जल के इंसान खत्म हो जाता है, जिंदगी खत्म हो जाती है, दुनिया खत्म हो जाती है। तो इसलिए रॉबर्ट फ्रॉस्ट कहते हैं कि जो लोग ये विश्वास रखते हैं कि आग में जल के ये दुनिया खत्म होगी तो वो उनका सपोर्ट करते हैं। But if it had to perish twice, I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great and would suffice. तो लेकिन अगर दुनिया को दो बार खत्म होना था, पेरिश का मतलब यहाँ पर है खत्म होना, डिस्ट्रॉय हो जाना, एंड हो जाना, मर जाना, टू डाई। सो अगर दुनिया को दो बार, ट्वाइस मतलब दो बार खत्म होना था, तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट कहते हैं कि मैं इतना जानता हूँ, मैं, मैंने इतनी नफरत देखी है, हेट मतलब नफरत, मैंने इतनी नफरत देखी है इस दुनिया में कि मैं ये भी कह सकता हूँ कि आइस जो है, मतलब नफरत की जो ठंड है, नफरत से जो दिल आपका जम जाता है, वो भी इनफ है इस दुनिया को खत्म करने के लिए। तो डिस्ट्रक्शन का मतलब है सब कुछ खत्म हो जाना, विनाश हो जाना, और सफाइस का मतलब है यहाँ पर इनफ, सफिशिएंट। तो, अ, हेट्रेड, ये नफरत, दुनिया में इतनी नफरत है कि वो भी इनफ है, वो भी सफाइस करेगी, वो भी इतनी काफी है कि ये दुनिया खत्म हो जाए। तो उम्मीद करते हैं ये आपको पोएम और उसके वर्ड्स जो है, इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, वो समझ आ गए होंगे। तो इसके बेसिस पे चलिए जल्दी से क्वेश्चंस देख लेते हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप बिल्कुल हमसे पूछिए। तो पहला क्वेश्चन है आपका, name the poet of the given poem. तो बहुत ही इजी, uh, आंसर है। तो पोएट है इस पोएम का, आप यहाँ जल्दी से देख लीजिए, Robert Frost. So the poet of the given poem is Robert Frost. आगे चलते हैं, क्वेश्चन टू देख लेते हैं आपका। क्वेश्चन टू है, pick out two pairs of rhyming words from the poem. Poem में से आपको दो पेयर देखने हैं जो आपस में राइम करते हैं। तो पेयर का मतलब होता है दो चीजें, तो दो पेयर मतलब कि चार आपको ऐसे वर्ड्स ढूँढने हैं, दो दो जो आपस में राइम करते हों। तो पहला पेयर देख लेते हैं। पहला पेयर जो आपस में राइम करेगा वो है डिजायर और फायर। तो आंसर टू में आप लिखेंगे पेयर वन डिजायर फायर। फिर आप लिखेंगे आंसर टू में पेयर टू।
ट्वाइस आइस। चाहे तो आप ये लिख सकते हैं पेयर टू में, या आप पेयर टू में लिख सकते हैं आइस सफाइस, तो ये भी आप लिख सकते हैं। ये मैंने अभी आपको डिस्क्रिप्शन में समझाया है कि ये कैसे राइमिंग वर्ड्स हैं। अब आगे चलते हैं आपके क्वेश्चन थ्री पर। क्वेश्चन थ्री कह रहा है आपका some in line one refers to anyone और सम ह्यूमन बींग्स। तो लाइन वन जो है आपकी यहाँ पर सम से, तो इसमें सम का क्या मतलब है ये आपसे पूछा गया है, आपको ऑप्शंस दिए गए हैं। इसमें सम का मतलब है कोई भी, एनीवन, या सम ह्यूमन बींग्स, कुछ लोग। तो ऑब्वियसली जैसे आप, मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में बताया, इसका मतलब है सम ह्यूमन बींग्स, कुछ लोग कहते हैं। तो ये आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाता है, सम ह्यूमन बींग्स। आगे चलते हैं क्वेश्चन फोर की तरफ। Fire in the title means hatred और लव। तो इस पोएम का जो टाइटल है फायर एंड आइस, उसमें फायर का क्या मतलब है, अगेन डिस्क्रिप्शन आप समझेंगे तो आपको इजीली पता चलेगा कि फायर का मतलब है हेट्रेड यानी नफरत। क्वेश्चन फाइव है आपका who is I in line four. तो लाइन फोर है आपकी ये one two three four, I hold with those who favour fire. तो आई कौन है यहाँ पर? यहाँ पर अगेन डिस्क्रिप्शन आप सुनेंगे तो समझ जाएंगे, यहाँ पर आई है पोएट रॉबर्ट फ्रॉस्ट। मैं जल्दी से आंसर फाइव भी पढ़ देती हूँ। तो I in line four refers to the poet Robert Frost. अब चलते हैं आपके क्वेश्चन सिक्स पर। क्वेश्चन सिक्स आपका कहता है in favour fire the poetic device used is alliteration और मेटाफर। तो अभी अभी मैंने आपको बताया था एलिट्रेशन क्या होता है, अगर आप समझना चाहें तो फिर से वीडियो अच्छे से देखिए और पूरी वीडियो देखिए ताकि आप कुछ भी डिस्क्रिप्शन यहाँ पर मिस ना करें। तो फेवर फायर, फ फ साउंड रिपीट हो रही है तो डिवाइस यूज होगा एलिट्रेशन। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं आपका, द वर्ड पेरिश मीन्स। तो पेरिश का क्या मतलब है? पेरिश का मतलब है सब कुछ खत्म हो जाना, मतलब कि to die, to end, to be destroyed. तो आप इसमें से कुछ भी लिख सकते हैं, पेरिश का मतलब ये है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका the words suffice means. So the word suffice means, suffice का क्या मतलब है? अगेन मैंने आपको अभी बताया था इसका मतलब डिस्क्रिप्शन में, इसका मतलब है to be enough, to be sufficient, मतलब कि काफी होना, इतना काफी है, टू बी इनफ। आगे चलते हैं आपके क्वेश्चन नाइन पर।
क्वेश्चन नाइन आपका कहता है in brief write the main idea expressed by the poet. तो पोएट ने जो मेन आइडिया इस पोएम में दिया है आपको वो शॉर्ट में लिखना है। मेन आइडिया क्या है पोएट का? The main idea expressed in the poem is the comparison of the world with how a person lives his और हर लाइफ। तो इसका मेन आइडिया ये है कि पोएट ने जो वर्ल्ड है, जो दुनिया है हमारी, उसको एक इंसान की जिंदगी से कंपेयर किया है कि एक इंसान अपनी जिंदगी कैसे जीता है उससे कंपेयर किया है। People have often predicted that the world will either end by heating up so much that it will die in fire or by becoming so cold that it will freeze to death. तो लोगों ने ऑफन ये प्रेडिक्ट किया है, लोगों ने ऑफन कहा है ये चीज़ कि या तो ये पूरी दुनिया जो है वो आग में जलकर खत्म हो जाएगी या फिर ये बिल्कुल जमकर खत्म हो जाएगी। Similarly, both the human emotions of desire and hatred are capable of destroying a person and in turn the world if one lets these emotions get out of hand. तो जैसे ये दुनिया इन दो इमोशन से खत्म हो जाएगी, वैसे ही ये दोनों इमोशन, डिजायर इच्छा का इमोशन और हेट्रेड नफरत का जो इमोशन है, वो भी केपेबल है एक इंसान को पूरा खत्म कर देने के लिए, और साथ ही साथ इंसान को, इंसान जब ऐसे इससे खत्म होने लगेंगे तो साथ ही साथ इस पूरी दुनिया को खत्म कर देने के लिए ये इमोशंस जो हैं केपेबल हैं, अगर इन्हें अपने हाथ से हमने बाहर जाने दिया तो। तो हमें इन इमोशंस को कंट्रोल में रखना चाहिए, यही इस पोएम का मेन आइडिया है। आगे चलते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका what is the message of this poem. तो जल्दी से इस पोएम का मैसेज भी देख लेते हैं। Through the poem Fire and Ice, poet Robert Frost has given a strong message of what human emotions and actions can lead to. तो इस पोएम के माध्यम से, फायर एंड आइस के माध्यम से पोएट ने ये एक स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया है कि इंसान के इमोशंस और उन इमोशन से निकले हुए जो आपके एक्शंस हैं, जो आप काम करते हैं, तो पहले तो आप जो फील करते हैं, आप जो महसूस करते हैं और उसके बेसिस पे आप जो एक्शंस करते हैं, आप उनके बेसिस पे जो स्टेप्स लेते हैं, जो काम करते हैं, वो क्या-क्या कर सकते हैं। तो ये स्ट्रॉन्ग मैसेज रॉबर्ट फ्रॉस्ट यहाँ देते हैं। He has known enough of desire and obsession as well as of hatred to say that these emotions and actions originating from these emotions are capable of destroying everything in their path. तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने डिजायर, इच्छाओं और उससे हो, होने वाले ऑब्सेशन और साथ ही साथ नफरत, उन्होंने इतनी नफरत और इतनी इच्छा देखी है कि उन्हें पता है कि ये इमोशंस जो हैं और इन, इन इमोशन से निकलने वाले जो काम हैं, जो लोगों के एक्शंस हैं, वो इतने, इतनी क्षमता रखते हैं, वो इतने केपेबल होते हैं कि आपकी जीवन में, आपकी जिंदगी में जो भी आए वो उन सबको खत्म कर देते हैं।
Thus, he expresses a deep concern towards the present state of humans and the world. For example, the spread of wars and conflicts. तो इसीलिए इस पोएम के थ्रू रॉबर्ट फ्रॉस्ट ये मैसेज देते हैं कि उनका एक डीप कंसर्न है, वो बहुत ज़्यादा चिंतित हैं हमारी दुनिया की जो स्थिति है उसको देखकर। तो इस जो हमारे दुनिया है, हमारा जो वर्ल्ड है और हमारे इंसानों की जो अभी प्रेजेंट स्थिति है, जो सिचुएशन है, जैसे कि आजकल हम वॉर्स देखते हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स देखते हैं, हर तरफ जो युद्ध है, हर तरफ जो नफरत फैली हुई है, उसको देखते हुए वो बहुत ज़्यादा चिंतित हैं। Through his poem he cautions us that if we do not stop these destructive emotions and actions, our lives and the world is bound to end. तो इस पोएम के थ्रू वो ये मैसेज देना चाहते हैं कि अगर, अगर हमने ये जो हमारे डिस्ट्रक्टिव इमोशंस हैं और उससे निकलने वाले जो एक्शंस हैं उनको अगर हमने नहीं रोका तो हमारी जिंदगी और फिर ये जो पूरी दुनिया है ये खत्म हो जाएगी। तो आज की वर्कशीट में इतना ही है। उम्मीद करते हैं ये वर्कशीट आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप ज़रूर हमसे पूछें। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाइए ताकि जैसे ही हम वर्कशीट अपलोड करें तो आपको इमीडिएटली नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.